नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Rajya Sabha TV. मैं हूं आपके साथ अमृता चौरसिया। खबरों को विस्तार से जानेंगे, लेकिन उससे पहले नजर हेडलाइंस पर। ब्रुनेई दौरे पर उपराष्ट्रपति मोहम्मद हामिद अंसारी सुल्तान से मुलाकात में सुरक्षा समेत कई समझौतों पर होंगे हस्ताक्षर। उपराष्ट्रपति का ब्रुनेई में उर्वरक कारखाना लगाने पर जोर। बजट सत्र की तारीखों पर विपक्ष से सलाह लेगी सरकार। चार फरवरी को बुलाई सर्वदलीय बैठक। संसदीय कार्य मंत्री ने विपक्षी दलों को भेजी चिट्ठी। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में छगन भुजबल के नौ ठिकानों पर छापे। पूछताछ के बाद भतीजे और पूर्व सांसद समीर भुजबल गिरफ्तार। एनसीपी ने बताया बदले की राजनीति। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना ने पूरे किए 10 साल। उपलब्धियों को सरकार ने बताया राष्ट्रीय गर्व। राहुल गांधी जाएंगे आंध्र प्रदेश के बंदलापल्ली गांव। और जीका वायरस वैश्विक स्वास्थ्य संकट घोषित। विश्व स्वास्थ्य संगठन का अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ठोस कदम उठाने की अपील। केंद्र सरकार बचाव के लिए आज जारी करेगी दिशा निर्देश। उपराष्ट्रपति मोहम्मद हामिद अंसारी आज ब्रुनेई के सुल्तान हसनल बोलकिया और प्रिंस अल मुहतादी बिलाव से मुलाकात करेंगे। इस दौरान दोनों देशों के बीच रक्षा, सुरक्षा, स्वास्थ्य, अंतरिक्ष विज्ञान और प्रौद्योगिकी समेत कई दूसरे क्षेत्रों में सहयोग बढ़ाने और आपसी संबंध को मजबूत बनाने पर चर्चा होगी।
उपराष्ट्रपति मोहम्मद हामिद अंसारी का ब्रुनेई की राजधानी बंदर सेरी बेगवान पहुंचने पर भव्य स्वागत किया गया। ब्रुनेई के वित्त मंत्री अब्दुल रहमान इब्राहिम ने उनकी अगुवानी की। इससे पहले दिल्ली से रवाना होते वक्त विशेष विमान में उपराष्ट्रपति मोहम्मद हामिद अंसारी ने ब्रुनेई के साथ तेल और नेचुरल गैस के क्षेत्र में सहयोग को बेहद अहम बताया। उन्होंने पूर्वी एशियाई देश ब्रुनेई की भारत के लिए रणनीतिक महत्व का भी जिक्र किया।
The possibility of using their gas locally in Brunei for setting up of a fertilizer plant. Some discussions on that has taken place. Maybe we'll discuss a little more on it. But uh, that should be a good preposition. We have already tried this formula in uh, west of India, in Oman, where uh, we manufacture uh, urea there and bring it to India.
विशेष विमान में उपराष्ट्रपति ने थाईलैंड को भारत का अहम सहयोगी बताया। उन्होंने कहा कि दोनों देशों के बीच आतंकवाद समेत कई द्विपक्षीय मसलों पर चर्चा होगी।
Is more substantive on Two, three counts. Uh, number one, defense cooperation. Number two, active cooperation in the area of checking terrorism. The uh, Thai government has been responsive to our requests. We have a reasonable amount of trade. There is possibility of more uh, investment from Thailand coming to India under our scheme of Make in India.
उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी के ब्रुनेई दौरे के दौरान दोनों देशों के बीच आपसी सहयोग बढ़ाने, रक्षा, सुरक्षा, स्वास्थ्य, अंतरिक्ष विज्ञान और प्रौद्योगिकी समेत कई दूसरे क्षेत्रों में भी सहयोग बढ़ाने पर चर्चा होगी। उपराष्ट्रपति का ब्रुनेई का दौरा तीन फरवरी तक है। इसके बाद वो थाईलैंड की यात्रा पर रवाना होंगे। दीप्ति वशिष्ठ, Rajya Sabha TV, ब्रुनेई।
केंद्र सरकार ने बजट सत्र की अवधि को अंतिम रूप देने से पहले 4 फरवरी को सर्वदलीय बैठक बुलाई है। सरकार ने पाँच राज्यों के विधानसभा चुनाव को देखते हुए ये फैसला किया। इसी दिन गृह मंत्री राजनाथ सिंह की अध्यक्षता में संसदीय मामलों की कैबिनेट कमेटी की बैठक होगी, जिसमें बजट सत्र की तारीखों को अंतिम रूप दिया जाएगा। सर्वदलीय बैठक इस बैठक के पहले होगी। सर्वदलीय बैठक के सिलसिले में संसदीय कार्य मंत्री वेंकैया नायडू ने विपक्षी दलों के नेताओं को चिट्ठी लिखी है। वेंकैया नायडू ने कहा है कि विधानसभा चुनाव को देखते हुए सरकार बजट सत्र को लेकर विपक्ष से सलाह चाहती है। संसद का बजट सत्र 23 फरवरी से शुरू होने की संभावना है और इस बार बजट सत्र के दौरान ही पश्चिम बंगाल, असम, तमिलनाडु, पुडुचेरी और केरल में विधानसभा चुनाव होना है। जम्मू कश्मीर में सरकार बनाने को पीडीपी और बीजेपी आज राज्यपाल के सामने अपना रुख साफ करेंगे। सोमवार को दोनों पार्टियाँ अलग-अलग बैठक के बाद भी सरकार बनाने को लेकर स्थिति साफ नहीं कर पाई। पीडीपी ने इस बारे में आखिरी फैसला महबूबा मुफ्ती पर छोड़ दिया है, तो वहीं बीजेपी ने पीडीपी की ओर से किसी शर्त की जानकारी होने से इनकार किया है।
जम्मू और कश्मीर में सरकार गठन के असमंजस के बीच पीडीपी प्रमुख महबूबा मुफ्ती मंगलवार को राज्यपाल एन एन वोहरा से मुलाकात करेंगी। इसके बाद बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सत शर्मा राज्यपाल से मिलने जाएँगे। राज्यपाल ने बीजेपी और पीडीपी से सरकार गठन को लेकर स्थिति साफ करने के लिए कहा है। सोमवार को जम्मू में बीजेपी और श्रीनगर में पीडीपी की बैठक हुई, लेकिन सरकार बनाने की कोई पहल नहीं हुई।
The legislature party was briefed by Mehbooba ji and uh, the party authorized her to place the party point of view before the governor for any further action that would be taken.
उधर इस मुद्दे पर बीजेपी के राज्य इकाई के नेताओं ने दिल्ली में बीजेपी के केंद्रीय नेतृत्व के साथ मुलाकात की। बीजेपी का दावा है कि सरकार बनाने के लिए पीडीपी की ओर से शर्तों को लेकर कोई जानकारी नहीं है।
ये बार बार आप शरत शरत शब्द कह रहे हैं, किसी प्रकार का शरत की बात हमारे सामने हुई है कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के इफेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन की बात है। अगर वगर का बात जब होगी तो तब बात करेंगे, अभी तो ऐसा कोई जानकारी नहीं है।
कांग्रेस ने सरकार बनाने को लेकर किसी भी तरह की भूमिका से इनकार किया है।
सरकार बनाने से पहले आ, हमने भी ऑफर किया था, एनसी ने भी ऑफर किया था। उसके बाद तो बीजेपी और पीडीपी की सरकार बनी, तो उसके बाद तो वो चैप्टर खत्म हुआ।
पूर्व मुख्यमंत्री मुफ्ती मोहम्मद सईद के निधन के 23 दिन बाद भी राज्य में नई सरकार बनाने को लेकर स्थिति साफ नहीं है। फिलहाल राज्य में राज्यपाल शासन लागू है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
पश्चिम बंगाल में टीएमसी या सीपीएम से गठबंधन पर कांग्रेस ने अब तक कोई फैसला नहीं किया है। राज्य की पार्टी नेताओं ने कल कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी से मुलाकात की, लेकिन गठबंधन को लेकर कोई फैसला नहीं हो सका।
पश्चिम बंगाल कांग्रेस के कई बड़े नेता सोमवार को दिल्ली पहुँचे और उपाध्यक्ष राहुल गांधी से मुलाकात की। इन नेताओं ने राहुल को ताजा राजनीतिक स्थिति की जानकारी दी और विधानसभा चुनाव की रणनीति पर चर्चा की।
He has assured us that in consultation with the CP, Madam Sonia Gandhi ji, he will be able to conclude this chapter of alliance either yes or no.
सूत्रों के मुताबिक राज्य के अधिकतर नेता सीपीएम की अगुवाई वाले वाम गठबंधन से मिलकर चुनाव लड़ने के पक्ष में हैं, लेकिन पार्टी नेताओं ने इस पर सीधे कुछ भी कहने से इनकार किया।
We have discussed very clearly to our leadership what is happening in the state, what type of atrocities are going on there. It is very difficult for the common people to stay fearlessly.
पश्चिम बंगाल में वाम दलों से गठबंधन करना कांग्रेस के लिए दुविधा की स्थिति है। पश्चिम बंगाल और केरल में एक वक्त पर ही विधानसभा चुनाव होने हैं। केरल में सत्ताधारी कांग्रेस का मुकाबला वाम दलों से होना है। ऐसे में पश्चिम बंगाल में वाम दलों से गठबंधन का बचाव करना पार्टी के लिए आसान नहीं होगा। विशाल दहिया, Rajya Sabha TV.
छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री अजीत जोगी और उनके बेटे अमित जोगी पर कांग्रेस जल्द ही फैसला कर सकती है। इस मामले में कल दिल्ली में ए के एंटनी की अध्यक्षता में अनुशासन समिति की बैठक हुई, लेकिन समिति किसी अंतिम निर्णय पर नहीं पहुँची। समिति ने प्रदेश कांग्रेस कमेटी की अनुशंसा और अमित जोगी की अपील पर विचार किया है। बैठक में प्रदेश कांग्रेस कमेटी की ओर से पूर्व मुख्यमंत्री अजीत जोगी के निष्कासन की अनुशंसा और विधायक अमित जोगी के निष्कासन के बाद की गई अपील पर विचार किया गया। बैठक में मोतीलाल वोरा, गुलाम नबी आजाद, सुशील शिंदे भी मौजूद थे। प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने 6 जनवरी को अंतागढ़ टेप मामले में विधायक अमित जोगी को निष्कासित किया था और अजीत जोगी के निष्कासन की अनुशंसा केंद्रीय अनुशासन समिति को भेजी थी।
अनुशासन समिति की बैठक हुई, उसमें हमारे सामने में जो एजेंडा था उस पर हमने विस्तार पूर्वक चर्चा की है और चर्चा करने के बाद में सभी पहलुओं पर चर्चा की है और इस पर हम ड्यू कोर्स ऑफ टाइम और ठीक समय में इसका निर्णय लेंगे।
प्रवर्तन निदेशालय ने सोमवार को महाराष्ट्र के पूर्व पीडब्ल्यूडी मंत्री और एनसीपी के नेता छगन भुजबल और उनके रिश्तेदारों के नौ ठिकानों पर छापा मारा। ईडी ने छगन भुजबल के भतीजे समीर को छह घंटों की पूछताछ के बाद मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के तहत गिरफ्तार कर लिया। ईडी की ये कार्रवाई हाईकोर्ट के उस आदेश के बाद हुई जिसमें अदालत ने महाराष्ट्र एटीएस और ईडी से चार हफ्तों के भीतर प्रगति रिपोर्ट मांगी थी। छगन भुजबल के खिलाफ दिल्ली में महाराष्ट्र सदन के निर्माण में गड़बड़ी और कलीना भूमि पर कब्जे के मामले की जांच चल रही है। एनसीपी ने इस कार्रवाई को बदले की राजनीति करार दिया है।
जो राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के नेताओं को बदनाम करने का प्रचार था, उसको कहीं ना कहीं सच साबित करने के लिए पूरी तरह से सरकारी मशीनरी का दुरुपयोग किया जा रहा है।
छगन भुजबल ने जो भ्रष्टाचार किया, मंत्री पद का दुरुपयोग करके वो पैसा उसने अपने परिवार की, जिसमें उसकी पत्नी है, पुत्र है, भतीजा है, उस कंपनी में पैसा ट्रांसफर करवाया। ये पूरी मोडस ऑपरेंडी सिद्ध हो रही है।
और मनरेगा योजना के आज एक दशक पूरे हो गए हैं। दिल्ली में हो रहे मनरेगा सम्मेलन में वित्त मंत्री अरुण जेटली योजना को लेकर कुछ अहम घोषणा कर सकते हैं। कांग्रेस इसे मनरेगा दिवस के तौर पर मना रही है, तो वहीं राहुल गांधी आंध्र प्रदेश के बंदलापल्ली गांव जाएंगे, जहां से इस योजना की शुरुआत हुई थी।
केंद्र सरकार की महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना के आज 10 साल पूरे हो गए हैं। इस मौके पर दिल्ली में मनरेगा सम्मेलन 2016 का आयोजन किया जा रहा है। समारोह में वित्त मंत्री अरुण जेटली मुख्य अतिथि के तौर पर संबोधित करेंगे। इस मौके पर ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री बीरेंद्र सिंह भी मौजूद रहेंगे। पहले योजना की आलोचना करने वाली एनडीए सरकार ने इसकी तारीफ करते हुए कहा कि एक दशक में इसकी उपलब्धियां राष्ट्रीय गर्व और उत्सव का विषय हैं। सरकार के बयान में कहा गया है कि पिछले वित्त वर्ष के दौरान ये कार्यक्रम पटरी पर लौटा है। आने वाले सालों में इस कार्यक्रम से जुड़ी प्रक्रियाओं को और सरल, मजबूत और गरीबों के फायदे के लिए विकसित किया जाएगा। इस मौके पर कांग्रेस मनरेगा दिवस मना रही है। वहीं उपाध्यक्ष राहुल गांधी आज आंध्र प्रदेश के बंदलापल्ली गांव जाएंगे, जहां से यूपीए सरकार ने इस योजना की शुरुआत की थी। राहुल गांधी यहां के गांव के लोगों और जनप्रतिनिधियों से मुलाकात करेंगे।
और इस योजना के बारे में जानकारी लेंगे। 2 फरवरी 2006 को आंध्र प्रदेश से तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह और यूपी अध्यक्ष सोनिया गांधी ने इस योजना की शुरुआत की थी। इसमें गाँव के लोगों को एक साल में कम से कम 100 दिन का रोजगार देने का प्रावधान है। इसके लिए लोगों को एक जॉब कार्ड दिया जाता है। योजना के तहत गाँवों में विकास कार्य कराए जाते हैं। अब तक इस योजना पर तीन लाख तेरह हजार करोड़ रुपए खर्च हो चुके हैं और ये योजना देश के 600 जिलों में लागू है। हालाँकि कुछ राज्यों में इस योजना के कार्यान्वयन, भ्रष्टाचार और अनियमितताओं की शिकायतें सामने आती रही हैं। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Supreme court ने मनरेगा और दूसरी केंद्रीय योजनाएँ लागू नहीं करने के लिए गुजरात समेत कई राज्यों को फटकार लगाई। कोर्ट ने पूछा कि संसद में बने कानून इन राज्यों में क्यों लागू नहीं हुए। कोर्ट ने केंद्र सरकार से सूखा पीड़ित राज्यों में केंद्रीय योजनाओं की स्थिति पर 10 फरवरी तक हलफनामा मांगा। शीर्ष अदालत ने 18 जनवरी को मनरेगा, खाद्य सुरक्षा कानून और मिड डे मील जैसी योजनाओं पर स्टेटस रिपोर्ट भी मांगी थी। कोर्ट में दायर याचिका में यह आरोप लगाया गया है कि सूखा पीड़ित राज्यों में लोगों को राहत नहीं मिल पा रही है। सुप्रीम कोर्ट ने अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल को भेजा नोटिस वापस ले लिया है। हालाँकि कोर्ट ने केंद्र सरकार से कहा है कि वो पूर्व मुख्यमंत्री नबाम तुकी और संसदीय सचिवों के कार्यालयों से जब्त सारी फाइलों और दस्तावेजों की प्रतियाँ शुक्रवार तक उन्हें मुहैया कराए। मामले की आज भी सुनवाई होगी।
अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल ज्योति प्रसाद राजखोवा को सोमवार को सुप्रीम कोर्ट से बड़ी राहत मिली। कोर्ट ने राज्यपाल की रिपोर्ट तलब करने वाला आदेश वापस ले लिया है। इसी रिपोर्ट के आधार पर अरुणाचल में राष्ट्रपति शासन लगा था। केंद्र ने संविधान के अनुच्छेद 361 का हवाला देते हुए बताया कि राष्ट्रपति और राज्यपाल किसी भी अदालत के प्रति जवाबदेह नहीं है।
I have never been anybody's agent. I was not agent. I am not an agent. I do things of my own conscience, of my own rationale, and of my own reading of the Constitution and interpretation of the clauses and provisions of the Constitution.
Supreme court ने पूर्व मुख्यमंत्री नबाम तुकी की याचिका पर केंद्र सरकार को नोटिस जारी किया। तुकी ने राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाने को चुनौती दी है।
ये अरुणाचल तो शांतिपूर्वक प्रदेश है और समाज लोग शांति चाहते हैं वहाँ में। वहाँ इस प्रकार से स्थिति में आम लोगों को नुकसान हुआ और बहुत लोग को अभी डर पैदा हो रहा है।
अरुणाचल में राजनीतिक संकट के बाद 26 जनवरी को राष्ट्रपति शासन लगा था। इसके विरोध में कांग्रेस ने भी सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की है। रविंद्र सिंह चौहान, Rajya Sabha TV.
फिलहाल यहाँ रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए।
Rajya Sabha TV का ये बेहद खास प्रोग्राम है गुफ्तगू।
नए चेहरे, बड़े बड़े नाम।
नमस्कार, मैं हूं प्रकाश झा।
मैं हूं कनु बहल।
मैं हूं सौरभ शुक्ला।
मैं हूं धृतिमान चैटर्जी।
मैं हूं के के सेंथिल कुमार।
मैं हूं ललित मोहन तिवारी।
मैं हूं सहज शिंदे।
मैं हूं मनोज बाजपेयी। आपके चहेते प्रोग्राम गुफ्तगू
गुफ्तगू गुफ्तगू गुफ्तगू गुफ्तगू में
शुरू हो रहा है गुफ्तगू का सीजन फोर, सिर्फ Rajya Sabha TV पर।
ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। महाराष्ट्र के मुरुड में अरब सागर में डूबने से चौदह छात्रों की मौत हो गई। मरने वालों की तादाद बढ़ने की आशंका है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने हादसे पर गहरा दुख जताया है।
महाराष्ट्र के समुद्री शहर मुरुड के समुद्र तट पर हुआ हादसा दिल दहलाने वाला है। पुणे के इनामदार कॉलेज के छात्र आए तो थे यहाँ मौज मस्ती के लिए, लेकिन समुद्र की लहरों ने उन्हें संभलने तक का मौका नहीं दिया। घटना के बाद मृतकों के परिजनों में आक्रोश है।
मैनेजमेंट ने अपने साथ में जो बच्चे ले जाए थे उनके साथ में प्रॉपर गार्ड नहीं थे, बच्चों के ऊपर प्रॉपर निगरानी नहीं रखी गई, बच्चों की प्रॉपर टेक केयर टेकिंग नहीं की गई। इसके लिए बच्चों को अपनी जान खोना पड़ी और इसके लिए ये कैंपस के जो जितने भी रिस्पॉन्सिबल है वो सारे इनके ऊपर पहला प्रोसिक्यूशन होना चाहिए।
हादसे के बाद बचाव अभियान के लिए पुलिस के गोताखोरों के अलावा भारतीय नौसेना और भारतीय तटरक्षक बल ने एक चेतक हेलीकॉप्टर और स्पीड बोट तैनात किए हैं।
चौदह में के तेरह हमारे कॉलेज से संबंध रखते हैं, ऐसी इंटीमेशन है। सारे पेरेंट्स को इंटीमेशन दी गई है वहाँ से, मुरुड से और यहाँ से भी। पेरेंट्स को वहाँ पे बुलाने की पुलिस ने रिक्वेस्ट की है, तो उधर जा रहे हैं।
मुरुड कोंकण के तटवर्ती इलाके का ऐतिहासिक पर्यटन स्थल है। यहाँ बना जंजीरा किला और समुद्र किनारे का नज़ारा देखने हर साल लाखों पर्यटक आते हैं। पिछले साल अगस्त महीने में भी यहाँ पर छह पर्यटकों की डूबने से मौत हुई थी। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Andhra Pradesh में ओबीसी कोटे के तहत आरक्षण की मांग कर रहे कापू समुदाय का प्रदर्शन हिंसक होने के बाद सुरक्षा में कड़े इंतजाम किए गए। पूर्वी गोदावरी जिले में अतिरिक्त पुलिस बल की तैनाती हुई है। मुख्यमंत्री एन चंद्रबाबू नायडू ने कापू समुदाय को आरक्षण देने के वादे को दोहराया है। कापू नेता एम पद्मनाभम ने आरक्षण मिलने तक उपवास पर बैठने की धमकी दी है और इसी बीच पूर्वी गोदावरी के काकीनाडा में कापू समुदाय के एक व्यक्ति ने आत्महत्या कर ली है।
ओबीसी कोटे के तहत आरक्षण की मांग कर रहे कापू समुदाय के लोगों का विरोध थमता नहीं दिख रहा है। आंध्र प्रदेश के पूर्वी गोदावरी जिले में स्थिति को काबू करने के लिए अतिरिक्त सुरक्षा बलों को रवाना किया गया है। साथ ही पूर्वी गोदावरी के कुछ हिस्सों में कर्फ्यू भी लगाया गया है। मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू ने विजयवाड़ा में उच्च स्तरीय बैठक में सुरक्षा की समीक्षा की।
Government will take suitable action in order to provide for reservations in excess of 50%. I am having so much of acquaintance with these people for the last 40 years, not now.
लेकिन रविवार की हिंसा के बाद समुदाय के नेता एम पद्मनाभन ने कहा कि उनका यह आंदोलन आरक्षण मिलने तक जारी रहेगा। कांग्रेस ने भी सरकार पर इस मामले को उलझाने का आरोप लगाया है।
Chandrababu Naidu, saying that Arey, definitely I will give for reservation. Yours is the oldest issue. I'll consider. But unfortunately, 18 months is over after he came in power. But he never cared about the issue of the reservation.
Chandrababu Naidu promised earlier before election, that is before election, he promised like anything. He want to uh, give the reservation to the Kapu section. Now it is uh, two and a half years after that, uh, they revolted like this.
कप्पू आरक्षण की मांग का ये मामला पुराना है। कप्पू यानी किसान समुदाय के ये लोग उत्तरी तेलंगाना और रायलसीमा में रहते हैं और उनकी गिनती अगड़ी जातियों में होती है। आंध्र प्रदेश में उनकी आबादी तकरीबन 16 से 20 फीसदी है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
और बजट से ठीक पहले ब्याज दरों में कटौती की मांग के बीच रिजर्व बैंक आज छठी द्विमासिक मौद्रिक समीक्षा पेश करने जा रहा है। हालाँकि जानकारों की माने तो केंद्रीय बैंक से नीतिगत ब्याज दरों में बदलाव की उम्मीद नहीं है। इसकी बड़ी वजह है थोक और खुदरा महँगाई दर में इजाफा। ब्याज दरों में कटौती से पहले केंद्रीय बैंक महँगाई के आंकड़ों का विश्लेषण करेगा। विशेषज्ञों का मानना है कि 2016-17 के बजट के बाद ही नीतिगत दरों में किसी तरह का बदलाव होगा। आरबीआई ने बीते साल जितनी ब्याज दरें घटाई हैं, उसका पूरा फायदा बैंक ग्राहकों को नहीं दे पा रहे। इस हालात में आरबीआई चाहता है कि पहले उसका लाभ दिया जाए। 2015 के दौरान नीतिगत ब्याज दर में कुल एक दशमलव दो पाँच प्रतिशत की कटौती की गई। फिलहाल रेपो दर छह दशमलव सात पाँच प्रतिशत और रिवर्स रेपो दर पाँच दशमलव सात पाँच प्रतिशत है। राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी आज जयपुर में आतंकवाद निरोधक सम्मेलन का उद्घाटन करेंगे। ये सम्मेलन दो दिन चलेगा। सम्मेलन में अफगानिस्तान के मुख्य कार्यकारी अधिकारी अब्दुल्ला अब्दुल्ला मुख्य वक्ता होंगे। इस साल सम्मेलन का विषय टैकलिंग ग्लोबल टेरर आउटफिट्स रखा गया है। सम्मेलन में देश विदेश से करीब 250 बुद्धिजीवी, विशेषज्ञ और विद्वान भाग लेंगे। दो दिवसीय कॉन्फ्रेंस के दौरान रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर, बांग्लादेश के विदेश मामलों में राज्य मंत्री मोहम्मद शहरियार आलम, विदेश सचिव एस जयशंकर विशेष व्याख्यान होंगे। सम्मेलन में वैश्विक आतंकवादी गुटों से निपटने की रणनीति पर चर्चा होगी। कार्यक्रम की अध्यक्षता रेल मंत्री सुरेश प्रभु करेंगे।
अफगानिस्तान के विकास में भारत पूरी मदद करता रहेगा। अफगानिस्तान के मुख्य कार्यकारी अधिकारी डॉक्टर अब्दुल्ला अब्दुल्ला को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यह आश्वासन दिया। भारत ने कहा है कि अफगानिस्तान में विभिन्न दलों की एकता सभी के हित में है और उसे बनाए रखना चाहिए। दोनों देशों ने तालिबान से बातचीत और आतंकवाद को परास्त करने की साझा रणनीति पर भी बात की।
अफगानिस्तान के सीईओ और मंत्रिमंडल के प्रमुख डॉक्टर अब्दुल्ला अब्दुल्ला ने सोमवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। दोनों नेताओं ने आपसी रणनीतिक मसलों के अलावा अफगानिस्तान के अंदरूनी हालात और आतंकवाद के बीच सहयोग की संभावनाओं पर चर्चा की। दोनों देशों के बीच राजनयिकों के वीजा मुक्त यात्रा से जुड़े समझौते पर हस्ताक्षर भी हुए। डॉक्टर अब्दुल्ला की मुलाकात विदेश मंत्री सुषमा स्वराज से भी हुई। बैठक में अफगानिस्तान को बानवे लघु योजनाओं के लिए रकम देने का फैसला हुआ। डॉक्टर अब्दुल्ला मंगलवार को जयपुर में आतंकवाद विरोधी सम्मेलन को संबोधित करेंगे। इस मौके पर उनकी राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल से विस्तृत बातचीत होगी। अखिलेश सुमन, Rajya Sabha TV.
भारत और बांग्लादेश के बीच कल दिल्ली में विदेश सचिव स्तर की वार्ता हुई। इसमें सुरक्षा और संपर्क बढ़ाने समेत क्षेत्रीय सहयोग पर चर्चा हुई। पिछले साल जून में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ढाका यात्रा के दौरान लिए गए फैसलों पर हुई प्रगति का जायजा भी लिया गया। वार्ता में भारत की ओर से विदेश सचिव एस जयशंकर और बांग्लादेशी समकक्ष एम शाहिदुल हक शामिल हुए। दोनों ने सुरक्षा, जल, ऊर्जा, विज्ञान, प्रौद्योगिकी और लोगों के बीच संपर्क से जुड़े मुद्दों पर चर्चा की। बांग्लादेश के विदेश सचिव दो दिवसीय यात्रा के दौरान विदेश मंत्री सुषमा स्वराज और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल से मुलाकात कर सकते हैं। दुनिया के छह देशों की अग्रणी महिला राजनेताओं ने राजधानी दिल्ली में लैंगिक मुद्दों पर आधारित दो दिवसीय सम्मेलन में शिरकत की। सम्मेलन में महिलाओं के विकास से संबंधित मुद्दों पर चर्चा हुई।
में महिलाओं के उत्थान और कौशल विकास संबंधित मसलों पर महिला सांसदों ने चर्चा की। इसमें भारत, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, श्रीलंका और कनाडा जैसे देशों की महिला सांसदों ने शिरकत की। मुख्य धारा में महिलाओं की भागीदारी कैसे सुनिश्चित की जाए, इस पर गोष्ठी में चर्चा हुई।
I look at women from my perspective, and I think women are the source of energy in the world, uh, whether it's family, because every household starts in the womb of a mother.
How can we work together across the barriers? Because we are in different situations.
Pakistan और अफगानिस्तान के महिला सांसदों ने भी खुलकर अपने राजनीतिक और निजी जीवन के अनुभव साझा किए। इस मौके पर इन सांसदों के विचारों से सभागार में मौजूद छात्र सहमत दिखे।
Bring women um, to the process of development. We cannot say that this country is developed. Obviously, if you are happy and then the economic, if, if women are more economically independent, they have a better chance.
Canadian high commission और कमला नेहरू कॉलेज की पहल से आयोजित इस सम्मेलन में दिल्ली के कई कॉलेजों के हजारों छात्र जमा हुए। मोहम्मद फातिह टीपू, Rajya Sabha TV.
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय आज जीका वायरस से बचाव के लिए दिशा निर्देश जारी करेगा। मंगलवार को जिनेवा में हुई आपात बैठक के बाद विश्व स्वास्थ्य संगठन ने जीका वायरस को वैश्विक स्वास्थ्य संकट घोषित कर दिया है और पीड़ित देशों को इससे निपटने के लिए कड़े कदम उठाने को कहा है।
जीका वायरस के बढ़ते खतरे को देखते हुए मंगलवार को विश्व स्वास्थ्य संगठन की जिनेवा में आपात बैठक हुई, जिसमें 23 देशों में फैले जीका वायरस को वैश्विक स्वास्थ्य संकट घोषित किया गया।
I am now declaring that
WHO महानिदेशक मार्गरेट चान ने कहा कि जीका वायरस के फैलाव को रोकने के लिए जल्द से जल्द ठोस कदम उठाने होंगे। इसके लिए उन्होंने पीड़ित देशों से मच्छरों की तादाद को नियंत्रित करने और मौजूदा मामलों से सही ढंग से निपटने पर जोर दिया।
though not yet scientifically
हालांकि उन्होंने कहा कि इसके लिए यात्रा प्रतिबंध लगाने की जरूरत नहीं है।
The committee found no public health justification for restrictions on travel or trade to prevent the spread of Zika virus. At present, the most important protective measures are the control of mosquito populations and the prevention of mosquito bites in at-risk individuals, especially pregnant women.
इस बीच इसी साल ब्राजील में होने वाले रियो ओलंपिक पर भी जीका वायरस का खतरा मंडरा रहा है। हालांकि ब्राजील की राष्ट्रपति डिल्मा रोसेफ ने इससे इनकार किया है।
Que a gente vai ter que fazer campanha de esclarecimento. Eu diria que, por enquanto, nós ainda estamos na fase da mais absoluta perplexidade, porque é a primeira vez que tem.
इधर भारत में भी जीका वायरस के खतरे से निपटने के लिए केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय आज जीका वायरस से बचाव के बारे में दिशा निर्देश जारी करेगा। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Haryana के सूरजकुंड में सोमवार से तीसवां अंतर्राष्ट्रीय हस्तशिल्प मेला शुरू हो गया। 15 फरवरी तक चलने वाले मेले में इस बार तेलंगाना थीम राज्य बनाया गया है। वहीं फोकस देश के तौर पर चीन और जापान की हस्तशिल्प और लोक कलाएं पर्यटकों को आकर्षित कर रही हैं। इस बार सूरजकुंड मेला रूस, थाईलैंड, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, नेपाल और मलेशिया समेत तेईस देशों के हस्तशिल्प, लोक कला और संस्कृति समेटे हुए हैं। और इसी के साथ नजर डाल लेते हैं हेडलाइंस पर। ब्रुनेई दौरे पर उपराष्ट्रपति मोहम्मद हामिद अंसारी सुल्तान से मुलाकात में सुरक्षा समेत कई समझौतों पर होंगे हस्ताक्षर। उपराष्ट्रपति का ब्रुनेई में उर्वरक कारखाना लगाने पर जोर।
बजट सत्र की तारीखों पर विपक्ष से सलाह लेगी सरकार। 4 फरवरी को बुलाई सर्वदलीय बैठक। संसदीय कार्य मंत्री ने विपक्षी दलों को भेजी चिट्ठी। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में छगन भुजबल के नौ ठिकानों पर छापे, पूछताछ के बाद भतीजे और पूर्व सांसद समीर भुजबल गिरफ्तार। एनसीपी ने बताया बदले की राजनीति। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना ने पूरे किए 10 साल, उपलब्धियों को सरकार ने बताया राष्ट्रीय गर्व। राहुल गांधी जाएँगे आंध्र प्रदेश के बंदलापल्ली गाँव। और जीका वायरस वैश्विक स्वास्थ्य संकट घोषित, विश्व स्वास्थ्य संगठन का अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ठोस कदम उठाने की अपील। केंद्र सरकार बचाव के लिए आज जारी करेगी दिशा निर्देश। और फिलहाल खबरों में इतना ही। आगे देखिए देश देशांतर।